ओम श्री सद्गुरुवे नमः। जब हमारी चेतन वृत्ति पूरे शरीर से सिमटकर आज्ञा चक्र में एकत्रित होती है तो हम जागृत, स्वप्न और सुषुप्ति इन तीनों अवस्थाओं से परे चौथी चतुर्थ अवस्था, जिसे तुरीय अवस्था कहते हैं, में चले जाते हैं। हम स्थूल शरीर और स्थूल संसार को छोड़कर सूक्ष्म काया और सूक्ष्म जगत में चले जाते हैं। तुरीय अवस्था में दिव्य ज्योति और नाद सुनने और देखने को मिलते हैं, लेकिन कदाचित हमारे मन में ऐसा भी हो सकता है कि इस तुरीय अवस्था में सब अच्छा ही अच्छा होता है, यहाँ पर जाकर कोई अकल्याण नहीं हो सकता। इस संदर्भ में हमारे परमाराध्य सद्गुरु महाराज महर्षि स, Maharshi Mehi Paramhans जी महाराज की उक्ति ध्यातव्य है, जो हमें गौर से सुननी चाहिए, जो कहते हैं कि तुरीय अवस्था में अच्छे स्थान भी हैं और बुरे स्थान भी हैं। तो आइए हम लोग आज उनके प्रवचन का एक अंश इसी संदर्भ में सुनते हैं। इस संसार में जागृत अवस्था में रहने पर दूर दूर तक देखते हैं, अच्छी जगह भी है और बुरी जगह भी है। उसी तरह तुरीय अवस्था का मैदान दूर तक है और इसमें ऊंचे ऊंचे स्थान भी हैं, बुरी जगहें भी हैं। ऊंचे ऊंचे स्थान भी हैं, बुरी जगहें भी हैं। कहते हैं गुरु महाराज कि जैसे हम जिस संसार में रहते हैं वहाँ पर दूर दूर तक हमारी दृष्टि जाती है और हमारी दृष्टि में अच्छे और बुरे दोनों प्रकार के स्थान देखने में आते हैं। वैसे ही कहते हैं गुरु महाराज, उसी तरह तुरीय अवस्था का मैदान दूर तक है और इसमें ऊंचे ऊंचे स्थान भी हैं, बुरी जगहें भी हैं। बुरी जगह कौन सी है? बुरी जगह वह है जिसमें रिद्धि सिद्धि प्रेरित करके माया में गिराती है। जो इसमें फंस गया वह ऊपर नहीं उठ सकता।
इसी को कबीर साहब ने कहा, गंग जमुन के रेत पर माली बाग लगाया हो, कच्ची कली एक तोड़ के मलिया पछताया हो। गंग जमुन अर्थात इड़ा पिंगला है, इंगला पिंगला है। बाग लगाना अर्थात सुरत जमाना है, और कच्ची कली तोड़नी अर्थात कुछ अभ्यास करके जो अपरिपक्व बल हुआ उसको खर्च कर देना है। गंग जमुन ये दोनों यौगिक नाड़ियों के नाम हैं, जिन्हें इड़ा और पिंगला और सूर्य और चंद्रमा भी कहते हैं। इनके बीच में की रेत पर अर्थात आज्ञा चक्र व सुषुम्ना में जो बाग लगाता है, अर्थात अपनी सुरत को, अपनी वृत्तियों को बिल्कुल जमा देता है, एक विंदुता प्राप्त कर लेता है, उसमें बल आता है, सिद्धियां आती हैं, स्वाभाविक रूप से आती हैं। और कच्ची कली तोड़ देना क्या हुआ कि ये बल जो अभी थोड़ा थोड़ा है, परिपक्व नहीं हुआ है, उसे अपनी सिद्धियों का प्रदर्शन करके खर्च कर देना। इसलिए गुरु महाराज कहते हैं, गंग जमुन अर्थात इंगला पिंगला है, बाग लगाना अर्थात सुरत जमाना है, और कच्ची कली तोड़ने का अर्थ कुछ अभ्यास करके जो अपरिपक्व बल हुआ उसको खर्च कर देना है। तुरीय अवस्था के आरंभ से ही कच्ची कली है। जैसे ही हम तुरीय अवस्था में प्रवेश करते हैं और वहाँ हमारा ध्यान लगने लगता है कुछ काल के लिए, तो हमें शक्ति आने लगती है, अर्थात कली खिलने लगती है, जो कि आरंभ अवस्था में कच्ची कली होती है। जैसे कच्ची कली कमजोर होती है, उंगली लगाने से भी टूट कर गिर जाती है, वैसे ही आरंभ में जो साधना बल से प्राप्त सिद्धि बल होता है वह अपरिपक्व होता है, कमजोर होता है और अल्प होता है। उसे खर्च कर देने से न वह न मात्र वह समाप्त हो जाता है, अपितु हमें हमारा पतन भी करा देता है। turiyavastha के आरंभ से ही कच्ची कली है। ध्यान से ऊर्ध्व गति होती है। किसी भी पदार्थ को, चाहे वह कठिन हो, तरल हो, वाष्पीय हो, उसको समेटने से ऊर्ध्व गति होती है। किसी भी पदार्थ को, चाहे वह कठिन हो, तरल हो, वाष्पीय हो, उसको समेटने से ऊर्ध्व गति होती है। मन इथर से भी सूक्ष्म है।
जो जितना सूक्ष्म होता है, सिमटाव होने पर उसकी उतनी ही विशेष ऊर्ध्व गति होती है। तुरीय अवस्था में आधा मंजिल कोई पार कर जाए, यानी त्रिकुटी में पहुंच जाए। तुरीय अवस्था कहाँ से कहाँ तक है? आज्ञा चक्र में प्रवेश होते ही तुरीय अवस्था का आरंभ हो जाता है और यह चलती हुई इसका विस्तार कहाँ तक है? तो जो चैतन्य कैवल्य मंडल है, सार शब्द का मंडल है, उसके अंत तक है। इसका आधा सफर कहाँ होता है? कहते हैं गुरु महाराज, तुरीय अवस्था में आधा मंजिल कोई पार कर जाए यानी त्रिकुटी में पहुंच जाए। त्रिकुटी उसको कहते हैं जहां से प्रकृति के तीनों गुणों का कार्य आरंभ होता है, जहां से अच्छे से गुणों का कार्य सक्रिय रूप से दिखलाई देने लगता है, उल्लसित विलसित होने लगता है। यह अंदर की अंदर की त्रिकुटी है, बाहर के भौवों के बीच की त्रिकुटी नहीं। क्योंकि संत साहित्य में कई स्थलों पर हम लोग देखते हैं, कई संत वाणियों में आया है कि जो तीन तिल होते हैं, इड़ा, पिंगला और सुषुम्ना, तो जहाँ पर इन तीनों का मिलन होता है उसे भी कुछ संतों ने त्रिकुटी कहा है। लेकिन आधा मंजिल पार करने पर जो त्रिकुटी आती है, गुरु महाराज कहते हैं कि यह अंदर की है, बाहर के भौवों के बीच की त्रिकुटी नहीं। यहाँ जो पहुंचता है, अर्थात अंदर की त्रिकुटी में जो पहुंचता है, जहां जाकर सूर्य के दर्शन होते हैं, चेतन सूर्य के, वह बहुत पवित्र होता है। जब साम्यावस्था धारिणी मूल प्रकृति को पार करता है, वह बिल्कुल पवित्र हो जाता है। यहाँ अहम ब्रह्मास्मि रहता है, यह तुरीय अवस्था है। पहले ही मंजिल में यदि कोई कुछ करके दिखलाने लगे, कुछ लेने लगे, तो उसकी ऊर्ध्व गति कहाँ से हो सकती है? जैसे हमने सौ रुपये दो सौ रुपये कमाए और उसी में खर्च करने लगे तो हम फिर निर्धन के निर्धन ही बने रहेंगे। हाँ, हमारे पास खरबों नील पद्म या अनंत धनराशि हो जाए और उसमें से अगर हम खर्च भी करें तो अनंत में से कितना भी निकालें वो अनंत ही बना रहेगा। वैसे ही संत जब पूर्णतः सिद्ध अवस्था को पहुंच जाते हैं, तुरीय अवस्था के शिखर तक जाकर उसके भी परे उनकी स्थिति हो जाती है, तो वो अनंत धन के धनी हो जाते हैं। उसके पश्चात यदि वो कुछ करते भी हैं तो उसमें कोई ह्रास, जैसे समुद्र में जामन डालने से, जोरन डालने से क्षीर समुद्र में वो फटता नहीं है, वैसे ही संतों को अगर वो करुणावश किसी अपने भक्त का कुछ भला कर देते हैं अपने सिद्धि बल से, तो उनका कुछ घटता नहीं है। लेकिन कहते हैं गुरु महाराज चेतावनी देते हुए कि पहले ही मंजिल में यदि कोई कुछ करके दिखलाने लगे, कुछ लेने लगे, तो उसकी ऊर्ध्व गति कहाँ से हो सकती है।
इसलिए भगवान बुद्ध ने अपने शिष्य को फटकारा था। कहानी है कि किसी आदमी को सोने का एक कटोरा मिला। उसने उस कटोरे को एक बांस गाड़ कर उसकी फुनगी पर बांध दिया, उसकी चोटी पर बांध दिया और कहा कि जो कोई अपना हाथ बढ़ाकर उस कटोरे को ले लेगा वह कटोरा उसी का हो जाएगा। उस रास्ते से भगवान बुद्ध के एक शिष्य जा रहे थे। उनको यह बात मालूम हुई। उन्होंने अपने योग बल से हाथ बढ़ाकर उस कटोरे को ले लिया। जब यह बात भगवान बुद्ध को मालूम हुई तो उन्होंने अपने शिष्य को बहुत फटकारा और उस कटोरे को चूर चूर कर फेंक दिया। ऐसी ही बातें तुलसी साहब के लिए भी है कि उनके शिष्य गिरधारी साहब ने किसी कारणवश लोगों पर अपनी शुद्ध सिद्ध शक्ति का प्रयोग किया था और जब तुलसी साहब को यह बात मालूम हुई तो उन्होंने अपने शिष्य गिरधारी साहब को बहुत फटकारा और कहा, साधु संत दूसरों की रक्षा करने के लिए होते हैं कि सिर फोड़ने के लिए। आज से तुम कभी मेरे सामने मत आओ। तब से वे जीवन पर्यंत उनके सामने नहीं गए, जबकि उन्होंने गुरु भक्ति के वशीभूत होकर गुरु का अपमान होते देखकर ही उनका मन क्रोध से भर उठा था और अपने गुरु को अपमानित करने वालों को, प्रताड़ित करने वालों को सजा देने के सीख सबक सिखाने के उद्देश्य से अपनी साधना शक्ति का प्रयोग किया था। कुछ लोग संत तुलसी साहब को दौड़ा रहे थे, उन पर पत्थर फेंक रहे थे। यह देख उनके शिष्य को क्रोध आ गया और उन्होंने खड़ाऊं उनकी फेंक दी आसमान में, जो कहते हैं कि ऊपर से कई खड़ाऊं बन बन के हर के सिर पर आ आकर गिरने लगी और उससे वो भयभीत होकर संत तुलसी साहब की शरण में गए। और जब संत तुलसी साहब को यह बात पता चली तो उन्होंने गिरधारी साहब को न सिर्फ फटकारा बल्कि इतना बड़ा दंड दे डाला कि अब जीवन पर्यंत मुझे अपना मुख नहीं दिखाना। और गुरु आज्ञा को शिरोधार्य करते हुए वे जीवन पर्यंत उनके समक्ष नहीं गए। तो इस तरह से संत हमें शिक्षा देना चाहते हैं कि हम आरंभिक अवस्था में हमें अपनी सिद्धियों का प्रदर्शन नहीं करना चाहिए, उनका दुरुपयोग नहीं करना चाहिए, अन्यथा वह हमारे लिए पतनकारी होती हैं। और गुरु महाराज कहते हैं कि ऐसा वो किस लिए करते हैं? यह इसलिए कि तुम अहंकार में नहीं फंसो। बाहर बाहर चलने में जो पदार्थ चलना मिलना चाहिए वह नहीं मिलता, इसलिए अपने अंदर चलो।
बोलिए प्रेम से श्री सद्गुरु महाराज की जय। कैसा लगा आपको यह प्रसंग, कैसी लगी आपको यह प्रस्तुति, कृपया अपने मनोगत कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखेंगे। और यदि प्रस्तुति पसंद आई हो तो कृपा कर इस चैनल को, वाहिनी को स्वीकार व सब्सक्राइब भी अवश्य कर लेंगे। जय गुरु।